हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे। हम बात करने वाले हैं जो ये कल श्रीलंका वर्सेस नामीबिया के बीच में जो ये वर्ल्ड कप का पहला मैच खेला जाएगा, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो दोस्तों ये मैच सुबह साढ़े नौ बजे से कार्डिनिया पार्क जिलोंग विक्टोरिया में खेला जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ मेरा Telegram Channel भी ज्वाइन कर लें, क्योंकि टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम होगी वो आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलने वाली है। तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे Telegram Channel का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं pitch report से। इस पिच की बात करें दोस्तों तो इस पिच पर टोटल टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का अभी तक एक ही मैच खेला गया है, जो कि यहाँ पे सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने जीता था। एवरेज स्कोर की बात करें तो एक सौ तिहत्तर का रहा है, जो एक मैच खेला गया उसमें एक सौ तिहत्तर स्कोर बना था यहाँ पे। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें, अब दोस्तों जो मैच खेला गया था उसके बारे में हम बात करें तो वो मैच इस वेन्यू पे 2017 में खेला गया था, यानी काफ़ी टाइम पहले खेला गया था, लगभग पाँच साल पहले। तो उसका मैं यहाँ पे स्कोर कार्ड भी लेके आया हूँ, तो आप वो भी यहाँ पे देख सकते हैं, थोड़ा आपको और समझ में आएगा। तो आप यहाँ पे देखेंगे तो ऑस्ट्रेलिया ने इस वेन्यू पे फर्स्ट बैटिंग करते हुए एक सौ तिहत्तर बनाए दस विकेट के नुकसान पे, जिसको श्रीलंका ने चेस भी किया एक सौ छिहत्तर बनाकर आठ विकेट के नुकसान पे। इसमें स्पिन और पेस की बात करें तो इसमें जो मैच हुआ तो उसमें स्पिनर को सिर्फ दो ही विकेट मिले थे, पेसर को सोलह विकेट मिले थे। यानी कि दोस्तों इस वेन्यू पे पेसर को अच्छी खासी हेल्प मिलती है, और वैसे भी जो ऑस्ट्रेलिया की पिचेस होती हैं उन पे पेसर को ज़्यादा हेल्प होती है, तो आप ये चीज़ देख के चलना। अब जो डोमेस्टिक के मैच खेले गए इस वेन्यू पे, अब यहाँ से वो देखें तो टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के इस वेन्यू पे सात मैच खेले गए हैं, जिसमें से तीन मैच बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम जीती है, चार मैच बाद में बैटिंग करने वाली टीम जीती है। एवरेज स्कोर अगर आप देखें तो एक सौ पचपन का रहा है, यानी कि दोस्तों एक अच्छी विकेट है, अच्छा खासा स्कोर बनता है इस वेन्यू पे। अब आप यहाँ से स्कोरिंग पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पे दो बार एक सौ पचास के बिलो स्कोर रहा है, एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर के बीच में तीन बार गया है, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में एक बार बना है और एक सौ नब्बे के पार भी एक बार बना है, यानी कि अच्छी खासी विकेट है, अच्छा खासा स्कोर बनता है इस वेन्यू पे। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं श्रीलंका की प्लेइंग इलेवन और बैटिंग ऑर्डर के बारे में। तो यहाँ से पथुम निशंका, कुशल मेंडिस ओपन करेंगे, उसके बाद यहाँ पे चरित असलंका आएंगे, धनंजय डी सिल्वा आए, भानुका राजा पक्षा आए, दसुन सनाका आए जो अपनी टीम के कप्तान भी हैं। उसके बाद यहाँ पे बिंदु हसरंगा आए, चमिका करुणा रत्ने हैं, महेश तीक्षणा है, प्रमोद मधुसन है और यहाँ पे दुष्मंता चमीरा है। तो कुछ इस तरह की इनकी प्लेइंग इलेवन होने वाली है। अब दोस्तों यहाँ पे अगर इनमें से कोई खेल जाता है तो मैं आपको अपने टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरा Telegram Channel ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में बात करें तो यहाँ से कुशल मेंडिस इक्कीस का एवरेज रखते हैं, रिसेंट फॉर्म काफ़ी गजब का रहा है, अभी एशिया कप में खेल के आ रहे हैं, काफ़ी गजब का परफॉर्म किया है उसमें इन्होंने। उसके दोस्तों यहाँ पे दिनेश चांदीमल है, तो इन्होंने रिसेंट में अभी खेला नहीं है, उन्नीस का एवरेज आप रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं, पर इन्होंने एशिया कप में खेला नहीं था, उससे पहले का ये स्कोर है, तो आप देख सकते हैं। रिसेंट में अभी टी ट्वेंटी अभी ज़्यादा नहीं खेला इन्होंने। उसके बाद दोस्तों अगर खेल भी जाते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं उन्नीस का एवरेज है।
उसके अलावा यहाँ पे बैटिंग की बात करें, पथुम निशंका हैं, उनतीस का एवरेज रखते हैं। रिसेंट फॉर्म काफ़ी गजब का रहा है और रिसेंट में अगर आप देखेंगे तो श्रीलंका के सबसे अच्छा जो स्कोर कर रहे हैं रिसेंट में वो यही कर रहे हैं अपनी टीम की तरफ से। उसके यहाँ पे चरित असलंका है, चौबीस का एवरेज, चौबीस मैच की तीन इनिंग में जीरो विकेट। रिसेंट फॉर्म आप देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म इनका बहुत ख़राब रहा था एशिया कप में, पर खेलते हैं तो अच्छे ऑप्शन है। उसके अलावा यहाँ पर धनुष्का गुना थिलका सत्रह का एवरेज है, पैंतालीस मैच की बारह इनिंग में छः विकेट है। रिसेंट फॉर्म आप इनका देखेंगे तो इनका भी उतना कुछ खास किया नहीं था इन्होंने भी एशिया कप में। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे भानुका राजा पक्षा, इनका भी रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा था, अट्ठाईस का एवरेज। रिसेंट फॉर्म आप इनका भी देख सकते हैं, इनका भी काफ़ी अच्छा रहा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नोविंदा फर्नांडो हैं, ये भी स्क्वाड में हैं, पर इनके चांसेस कम है। अगर खेलते हो तो आप देख सकते हैं इनका डोमेस्टिक का रिकॉर्ड यहाँ पे सत्ताईस का एवरेज है। रिसेंट में भी जो एफसी क्रिकेट खेले हैं उसमें भी आप देख सकते हैं, जो एफसी घरेलू क्रिकेट होते हैं, जो टेस्ट मैच होते हैं, अभी वो रिसेंट में खेल के आ रहे हैं, पर इनके चांसेस कम है। अगर खेल जाते हैं तो आप इनका डोमेस्टिक का रिकॉर्ड देख सकते हैं। अभी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का कोई मैच नहीं खेला है, अभी इन्होंने डेब्यू नहीं किया है। तो ये हैं दोस्तों। अब यहाँ पे हम ऑलराउंडर की बात करें तो विंदु हसरंगा मस्ट पिक रहेंगे। यहाँ पे पंद्रह का एवरेज, चवालीस मैच की बयालीस इनिंग में इकहत्तर विकेट और रिसेंट फॉर्म एशिया कप में भी इनका काफ़ी अच्छा रहा है, तो ये इंपॉर्टेंट रहने वाले और अपनी टीम के मेन ऑलराउंडर हैं। उसके वहीं पर धनंजय डी सिल्वा, ये भी अच्छे ऑलराउंडर हैं, बीस का एवरेज, पच्चीस मैच की चौदह इनिंग में छः विकेट है। रिसेंट फॉर्म आप इनका देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म इनका भी ठीक ठाक है, रिसेंट में बॉलिंग भी कराई हुई है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दसुन सनाका है, इक्कीस का एवरेज है, चौहत्तर मैच की सिर्फ पैंतीस इनिंग में बॉलिंग कराई जिसमें बीस विकेट है। रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं, रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक रहा है इनका भी। उसके बाद यहाँ पे चमीका करुणारत्ने हैं, इकतीस मैचों में अठारह विकेट हैं, इकतीस मैच की पच्चीस इनिंग में दो सौ पच्चीस रन, सत्रह का एवरेज और रिसेंट फॉर्म इनका भी एशिया कप में काफ़ी अच्छा रहा है, तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बॉलिंग की बात करें तो महेश तीक्षणा चौबीस मैचों में बाईस विकेट, रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा रहा है। उसके यहाँ पे दुष्मंता चमीरा भी खेलते हुए देखेंगे, पचास मैचों में अड़तालीस विकेट हैं। रिसेंट फॉर्म हालांकि आप इनका देखेंगे तो उतना अच्छा नहीं रहा है, पर प्लेयर इंपॉर्टेंट है और ये इंपॉर्टेंट रहने भी वाले हैं इस मैच में। उसके यहाँ पे लहरू कुमारा हैं, उन्नीस मैचों में तेईस विकेट है, रिसेंट फॉर्म इनका भी काफ़ी अच्छा। अगर दोस्तों खेल जाते हैं तो फिर ये एक डिफरेंशियल पिक बनेंगे और अच्छे प्लेयर हैं। उसके यहाँ पे बिनूरा फर्नांडो है, सॉरी दोस्तों यहाँ पे बिनूरा फर्नांडो है, नौ मैच की नौ इनिंग में दस विकेट हैं। और यहाँ पे आप रिसेंट फॉर्म भी इनका देखेंगे तो इनका भी रिसेंट फॉर्म अच्छा है, पर इनके चांसेस अभी कमी है खेलने के। उसके बाद यहाँ पे जाफरे वेंदर से हैं, चौदह मैचों में सात विकेट हैं, डोमेस्टिक उनहत्तर मैच बहत्तर विकेट, खेल जाते तो अच्छे ऑप्शन है, पर इस वेन्यू पे ज़्यादा स्पिनर को हेल्प है नहीं, तो मुझे लगता नहीं अभी ये खेलेंगे। उसके बाद प्रमोद मधुसन है दोस्तों, इनका भी एशिया कप में काफ़ी अच्छा परफॉर्म रहा था। अगर ये खेल जाते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर रिसेंट के जो दो मैच खेले थे एशिया कप में उसमें छः विकेट लेके गए, तो अगर खेलते हैं तो अच्छे ऑप्शन है। Left right arm medium fast bowler है, दो मैचों में छः विकेट, डोमेस्टिक में चौंतीस मैचों में चवालीस विकेट है, तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगे अगर खेलते हैं तो अच्छे प्लेयर हैं। उसके यहाँ पे दिलशान, तो आप इनको जीएल में ट्राई कर सकते हैं अगर खेलते हैं तो।
उसके यहाँ पे दिलशान मधुशंका है, left arm medium fast bowler, एक मैच की एक इनिंग में जीरो विकेट, डोमेस्टिक में नौ मैचों में सात विकेट हैं। रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं, उतना खास रहा नहीं है, अगर खेलते हैं तो अच्छे ऑप्शन है। सॉरी दोस्तों, मैं इनका न्यू रिकॉर्ड ऐड नहीं कर पाया था, अब मैंने यहाँ पे कर दिया है। आप यहाँ पे आप देख सकते हैं छः मैचों में छः विकेट है यहाँ पे दिलशान मधुशंका के, प्लस डोमेस्टिक में नौ मैच की नौ मैचों में सात विकेट हैं। रिसेंट फॉर्म आप देखेंगे तो लास्ट के तीन मैच से विकेट लेस चल रहे हैं, उससे पहले ठीक ठाक किया है, तो ये इनका है। अगर खेलते हैं तो एक ठीक ठाक ऑप्शन रहेंगे। उसके बाद प्रवीण जय विक्रमा है, पाँच मैचों में दो विकेट है, डोमेस्टिक में चौबीस मैचों में तेईस विकेट है। तो ये रिकॉर्ड, ये है इनका रिकॉर्ड। रिसेंट फॉर्म भी आप इनका देख सकते हैं, दो मैच खेले हैं, दोनों में ठीक ठाक किया है, तो ये अच्छे ऑप्शन है, पर इनके चांसेस इनके भी कम है। अगर आप रिकॉर्ड देखेंगे तो पाँच मैचों में सिर्फ दो ही विकेट हैं, तो ये जो आपको रिकॉर्ड दिख रहा है ये डोमेस्टिक का है। उसके बाद दोस्तों अब बात कर लेते हैं यहाँ पे नामीबिया की टीम की। तो यहाँ पे इनके बारे में बात करें तो दोस्तों यहाँ से नामीबिया की बात करें तो यहाँ से स्टेफन बार्ट, डिवान ला कॉक ओपन करेंगे। उसके बाद माइकल वैन लिगन आएंगे, ग्रेड इरास्मस हैं, जैन निकोल लॉटिफ इटोन है, जे जे स्मिथ हैं, डेविड वीज हैं, लोहंड्रे लॉरेंस हैं, उसके यहाँ पे रुबेन ट्रम्पमान है, सॉरी रुबेन ट्रम्पमान है, उसके यहाँ पे जैन फ्राइलिंक है, यहाँ पे बर्नार्ड स्कॉल्टज है। तो कुछ इस तरह की इनकी प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। अब दोस्तों अगर इनमें से कोई खेल जाता है, अगर इनमें से कोई खेल जाता है तो मैं आपको अपने टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरा Telegram Channel ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे Telegram Channel का। अब दोस्तों यहाँ पे नामीबिया के इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें तो यहाँ से स्टेफन बार्ड इंपॉर्टेंट है, उसके अलावा यहाँ पे ग्रेड इरास्मस इंपॉर्टेंट रहेंगे, जे जे स्मिथ इंपॉर्टेंट हैं, डेविड वीज इंपॉर्टेंट हैं, उसके अलावा यहाँ पे रूबेन ट्रम्पमान जो कि बॉलर हैं ये इंपॉर्टेंट हैं, उसके अलावा यहाँ पे जैन फ्राइलिंक, तो ये इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं इनके, तो ये अच्छा करके दे सकते हैं। इसके अलावा बर्नार्ड स्कॉल्टज भी अच्छे प्लेयर हैं, पर ये यहाँ पे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर हैं, तो ये उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे, पर यहाँ रिकॉर्ड अच्छा रखते हैं तो अच्छा करके दे सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें, अगर दोस्तों इनमें से कोई खेलेगा तो मैं टेलीग्राम पे बता दूंगा। अब दोस्तों यहाँ पे प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में बात करें तो यहाँ से जैन ग्रीन है, ग्यारह का एवरेज है सिर्फ, रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं उतना खास रहा नहीं है और ये एक एवरेज प्लेयर है। उसके बाद यहाँ पे लॉन्ड्रे लॉरेंस हैं, इनके बारे में बात करें तो एक ही मैच खेला अभी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का, जिसमें सत्रह रन बनाए सत्रह के एवरेज से, पर आप इनका डोमेस्टिक का देखेंगे तो पच्चीस के एवरेज से यहाँ पे तेरह मैचों में तीन सौ छः रन है और रिसेंट फॉर्म भी इनका अच्छा रहा है, तो ये मेरे हिसाब से खेलने वाले हैं। यहाँ पे जैन ग्रीन शायद अभी नहीं खेलेंगे, यहाँ पे लॉरेंस से ही खेलेंगे, तो ये खेलते हैं तो अच्छे ऑप्शन है, आप लोग देख सकते हैं इनका रिकॉर्ड। उसके यहाँ पे दोस्तों बैटिंग की बात करें तो स्टेफन बॉर्ड है, तीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म आप देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म भी इनका अच्छा रहा है। उसके अलावा यहाँ पे डिवान ला कॉक हैं, उनतीस का एवरेज रखते हैं, तीन मैचों में नवासी रन है, तीन मैच की एक इनिंग में बॉलिंग कराई जिसमें विकेट तो अभी कोई नहीं मिला, पर आप इनका रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक रहा है। उसके बाद यहाँ पे माइकल वैन लिगन है, उन्नीस का एवरेज है, दस मैच की तीन इनिंग में जीरो विकेट है। रिसेंट फॉर्म आप देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म भी इनका अच्छा रहा है, पर ये दोस्तों ओडीआई का रिकॉर्ड है जो इनका रिसेंट फॉर्म मैं दिखा रहा हूँ। ये ओडीआई का भी ओडीआई मैचेस खेल के आ रही नामीबिया की टीम, तो उसका ये रिकॉर्ड है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें ग्रैड इरासमस की, तो चौंतीस का एवरेज रखते हैं ये, और यहाँ पे अड़तीस मैच की उन्नीस इनिंग में उन्नीस विकेट भी हैं। और यहाँ पे रिसेंट फॉर्म आप देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी अच्छा है और अपनी टीम के कप्तान भी हैं, तो अच्छी पारी आपको देख सकती है इनके बल्ले से, तो ये अच्छा खासा करके दे सकते हैं। ये आपको दोनों तरफ से पॉइंट दे सकते हैं, बॉलिंग भी करा सकते हैं। उस यहाँ पे जे जे स्मिथ है, उनतीस मैच की चौबीस इनिंग में पाँच सौ पच्चीस रन, तैंतीस का एवरेज, उनतीस मैच की चौबीस इनिंग में इकतीस विकेट है। रिसेंट फॉर्म आप देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म हालांकि उतना अच्छा नहीं है, पर प्लेयर की बात करें तो अच्छे प्लेयर हैं, तैंतीस का एवरेज रखते हैं टी ट्वेंटी में। उसके यहाँ पे डेविड वीज है, ऑलराउंडर की दोस्तों बात करें तो डेविड वीज इक्कीस का एवरेज, छत्तीस मैच की छत्तीस इनिंग में अड़तीस विकेट और रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी अच्छा है और ये अपने टीम के सबसे अनुभवी प्लेयर हैं, तो आप इनको ले, बिल्कुल लेके चलना। उसके यहाँ पे जैन फ्राइलिंक है, पंद्रह का एवरेज, पैंतीस मैच की चौंतीस इनिंग में इक्यावन विकेट है। रिसेंट फॉर्म भी देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म भी अच्छा रहा है। जैन निकेल जैन निकोल लॉटिफ इटॉन है, बारह का एवरेज, उन्नीस मैच की दस इनिंग में तीन विकेट। रिसेंट फॉर्म आप देखेंगे तो उतना अच्छा रहा नहीं है, तो ये एक एवरेज ही प्लेयर है दोस्तों, कभी बॉलिंग कराते हैं कभी नहीं, तो बॉलिंग का भी कंफर्म नहीं रहता। उसके बाद यहाँ पे कार्ल बर्क स्टॉक है, इनके बारे में बात करें तो सत्ताईस का एवरेज, नौ मैच की चार इनिंग में जीरो विकेट है। रिसेंट फॉर्म आप इनका देख सकते हो, तो आप रिसेंट फॉर्म सबका यहाँ पे देख के चलना, रिसेंट फॉर्म इंपॉर्टेंट रहता है हर एक प्लेयर का। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करें बॉलिंग की, तो यहाँ पे ट्रम्पल मान है, अट्ठारह मैचों में बारह विकेट है, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर है। रिसेंट फॉर्म आप देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म भी इनका अच्छा रहा है। उसके बाद यहाँ पे बर्नार्ड स्कॉल्टज है, पैंतीस मैचों में उनतालीस विकेट है। रिसेंट फॉर्म आप इनका भी देखेंगे तो अच्छा खासा रहा है। उसके बाद यहाँ पे तो ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, हालांकि इस वेन्यू पे ज़्यादा हेल्प नहीं है यहाँ पे लेग स्पिनर को, पर ये अच्छा खासा आपको करके दे सकते हैं। यहाँ पे रिकॉर्ड इनका अगर आप देखेंगे तो पैंतीस मैचों में उनतालीस विकेट और रिसेंट फॉर्म भी अच्छा रहा है और ये थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं, तो ये अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। उसके बाद पिक्की या फ्रांस है, अट्ठारह मैचों में सिर्फ पाँच विकेट, रिसेंट फॉर्म भी कोई खास नहीं, तो ये उतने अच्छे ऑप्शन रहेंगे नहीं। बेन शिकागो अगर खेलते हैं तो उन्नीस मैचों में चौदह विकेट है, इनका आप रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो इनका ठीक ठाक है। प्लेयर की बात करें तो प्लेयर भी अच्छे हैं, रिकॉर्ड ठीक ठाक है इनका। उसके बाद यहाँ पे लुगेमानी है, पंद्रह मैचों में सिर्फ बारह विकेट, रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं। तो ये रिकॉर्ड है दोस्तों। अब हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो दोनों टीम ने अभी तक हेड टू हेड में सिर्फ एक ही मैच खेला है, जिसमें वो मैच श्रीलंका ने जीता है। नामीबिया ने अभी तक कोई भी मैच नहीं जीता है। यहाँ पे श्रीलंका से एक ही मैच खेला अभी, फिर ज़्यादा हम बोल नहीं सकते।
अब दोस्तों यहाँ पे बात करें सी वी सी ऑप्शन की, इस मैच में सी वी सी ऑप्शन कौन हो सकते हैं, तो यहाँ पे विंदु हसरंगा, कुशल मेंडिस, डेविड वीज, तो ये स्मॉल लीग के लिए अच्छे ऑप्शन रहेंगे। उसके अलावा अगर आप लोग जीएल खेलते हैं तो उसमें आप लोग जे स्मिथ को बना सकते हैं, जे जे स्मिथ, उसके यहाँ पे जे फ्राइलिंग, महेश तीक्षणा, चमीका करुणारत्ने, धनंजय डी सिल्वा। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे असलंका को भी आप ट्राई कर सकते हैं, हालांकि इनका रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं रहा है, पर जीएल के लिए एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं, प्लेयर अच्छे हैं तो कभी भी अच्छा करके दे सकते हैं, तो ये एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे जीएल में, तो आप लोग इनको ट्राई कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं अपनी टीम के बारे में, जो फिलहाल मैंने बनाई है वो आप लोगों को दिखा देता हूँ। पर उससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि फाइनल टीम टॉस के बाद आपको यहीं पर मिलेगी। तो उसके लिए आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे Telegram Channel का। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं अपनी टीम की तरफ। तो दोस्तों यहाँ से शुरू करते हैं विकेट कीपिंग से। तो आप विकेट कीपिंग में आएंगे तो आपको यहाँ पे ऑप्शन तो चार मिलेंगे, यहाँ से कुशल मेंडिस, लॉरेंस, चांदीमल और यहाँ से जेड ग्रीन। तो यहाँ पे जेड ग्रीन और चांदीमल के चांसेस कम है, तो इनके बारे में अभी बात नहीं करते हैं। तो यहाँ से जो ऑप्शन है अभी कुशल मेंडिस तो मस्ट पिक रहेंगे, मैं बोलूँगा इनको ही लेके चलें। उसके अलावा दोस्तों लॉरेंस को आप लोग जीएल में ट्राई कर सकते हैं, रिकॉर्ड ये भी ठीक ठाक रखते हैं, तो ये आपको विकेट कीपिंग और प्लस बैटिंग से पॉइंट दे सकते हैं। तो जीएल के लिए एक अच्छी पिक है, पर स्मॉल लीग में यहाँ पे मेंडिस को ही लेके चलना है। उसके अलावा यहाँ पे बैटिंग की बात करें तो यहाँ से जी मरवे को मैंने लिया है, उसके अलावा राजा पक्षे को लिया, जे जे स्मिथ दोस्तों लिए हैं, उसके अलावा निशंका को लिया है। तो यहाँ पे हमें चार प्लेयर तो लेना ही है नामीबिया के, तो मैंने यहाँ पे मरवे प्लस यहाँ पे जे स्मिथ को लिया है, जो आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग भी करके दे सकते हैं, अच्छी खासी बॉलिंग भी की हुई है और यहाँ पे अपने टीम के मेन प्लेयर है, तो मैंने इनको लिया है। उसके अलावा यहाँ पे मैंने श्रीलंका के इन दोनों को लिया है। नीचे बात करें दोस्तों तो सी असलंका को आप लोग जीएल में जरूर ट्राई कर लेना, आपको वन डाउन बैटिंग करते हुए देखेंगे। अगर ये नहीं खेलते हैं तो फिर यहाँ पे गुना थिलका खेलेंगे, तो जो भी खेलता है आप लोग जीएल में ट्राई कर लेना। असलंका का हालांकि फॉर्म उतना अच्छा नहीं रहा है, फॉर्म यहाँ पे गुना थिलका का भी उतना अच्छा नहीं रहा है जो अभी एशिया कप में खेल के आ रहे हैं, पर अच्छे ऑप्शन है तो अच्छा करके दे सकते हैं, आपके लिए जीएल के लिए एक अच्छी पिक रहेंगे। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे बार्ड का भी रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है, इनका आप सिलेक्शन देखेंगे तो मात्र दो परसेंट है, पर आप इनको जीएल में ट्राई कर सकते हैं, अच्छे ऑप्शन है। उसके अलावा यहाँ पे मैन एम वैन लिगन है, इनके बारे में बात करें तो ये भी रिकॉर्ड इनका भी ठीक ठाक है, तो आप इनको जीएल में रोटेट कर सकते हैं। उसके अलावा नीचे बात करें तो नीचे कोई खास ऑप्शन है नहीं और अभी शायद खेलेंगे भी नहीं। अब दोस्तों यहाँ पे ऑलराउंडर की बात करें तो डेविड वीज को मैंने लिया, मस्ट पिक रहेंगे, काफ़ी अनुभवी प्लेयर हैं। उसके अलावा यहाँ पे विंदु हसरंगा को लिया। आप डेविड वीज को यहाँ पे देखते होंगे टी ट्वेंटी ब्लास्ट होती है, दुनिया की जो अदर लीग होती हैं उनमें भी ये खेलते हुए दिखते हैं, तो ये एक अच्छे ऑप्शन है। उसके अलावा यहाँ पे बिंदु हसरंगा को मैंने लिया, मस्ट पिक रहेंगे, एशिया कप में बेहतरीन परफॉर्म रहा था इनका। उसके अलावा दोस्तों धनंजय डी सिल्वा भी एक अच्छे ऑप्शन है, तो अगर आप लोग चाहें तो आप इनको भी ले सकते हैं। वैसे आप जीएल में इनको जरूर ट्राई कर लेना, फिलहाल के लिए मैं नहीं ले पाया हूँ। उसके अलावा मैंने यहाँ पे जे फ्राइलिंग को लिया है, तो मैंने यहाँ पे दोनों ऑलराउंडर को लिया है।
नामीबिया के। उसके अलावा दोस्तों नीचे बात करें तो नीचे यहाँ पे दसुन सनाका का आपके पास एक ऑप्शन है, तो आप इनको जीएल में ट्राई कर सकते हैं। स्मॉल लीग में फ़िलहाल मैं नहीं ले पाया हूँ। उसके अलावा यहाँ पे चमीका करुणारत्ने का ऑप्शन है, तो चमीका करुणारत्ने का भी रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा रहा है एशिया कप में। तो दोस्तों आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे, अगर यहाँ पे श्रीलंका की टीम पहले बॉलिंग कर जाती है तो फिर उस केस में हम यहाँ पे राजा पक्सा की जगह पे यहाँ पे चमीका करुणारत्ने को भी लेके जा सकते हैं। तो फिर इस केस में ये आपको डेथ में भी बॉलिंग करते हुए देख सकते हैं और इंपॉर्टेंट प्लेयर है, रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा रहा है, तो फिर ये चेंज हम कर सकते हैं। अगर यहाँ पे श्रीलंका की टीम पहले बैटिंग करती है तो फिर उस केस में यहाँ पे राजा पक्सा इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि टू डाउन बैटिंग करेंगे और बैटिंग आई जाएगी, फर्स्ट बैटिंग में इनके चांसेस आएंगे बैटिंग आने के, तो फिर ये अच्छा करके दे सकते हैं। तो ये चेंज हम कर सकते हैं, फिलहाल के लिए मैंने इनको ही लिया है। उसके अलावा बॉलिंग में चलें, उसके अलावा नीचे दोस्तों कोई खास ऑप्शन है नहीं, यहाँ पे बेयर स्टॉक को आप लोग जीएल में ट्राई कर सकते हैं, स्मॉल लीग में थोड़े रिस्की रहेंगे। यहाँ पे बॉलिंग की बात करें तो मैंने यहाँ पे दुष्मंता चमीरा, महेश तीक्षणा, बर्नार्ड स्कॉल्डच भी दोस्तों एक अच्छे ऑप्शन है यहाँ पे नामीबिया के, ये भी मेन प्लेयर हैं जो आपको पूरे ओवर की बॉलिंग करते हुए देखेंगे, प्लस थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं, तो आप इनको जीएल में ट्राई कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे फिलहाल श्रीलंका के ज़्यादा से ज़्यादा बॉलर कवर करने की कोशिश की है, तो इनको फिलहाल मैंने नहीं लिया। उसके अलावा यहाँ पर ट्रम्पल मान का भी आपके पास एक ऑप्शन है, ये भी थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेते हैं, तो ये दोनों भी अच्छे ऑप्शन है, पर फिलहाल के लिए मैं नहीं ले पाया हूँ। मैंने यहाँ पे पी मधुसन को लिया है। तो मैंने यहाँ पे श्रीलंका के सभी बॉलर कवर करने की कोशिश की है ज़्यादा से ज़्यादा, तो इसलिए इन लोगों को नहीं ले पाया हूँ, पर ये भी अच्छे ऑप्शन है। तो उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जे वंदर से इनके चांसेस कम है, यहाँ पे लहरू कुमारा खेल जाते हैं तो फिर ये अच्छे ऑप्शन है। रिसेंट फॉर्म भी अभी आपको दिखाया काफ़ी अच्छा रहा है, तो उस तो खेलेंगे तो हमको लाइनअप के बाद पता लग ही जाएगा, पर अभी चांसेस कम ही है इनके। उसके अलावा नीचे बात करें तो यहाँ पे मधुशंका अगर खेलते हैं तो अच्छे ऑप्शन है, पर इनके भी अभी चांसेस कम ही हैं। तो नीचे अभी कोई खेलने वाला है नहीं, अगर खेलते भी हैं तो आपको अपने टेलीग्राम पे बता दूंगा। तो दोस्तों फिलहाल जो मेरी टीम बन रही है यहाँ पे वो कुछ इस प्रकार है, जहाँ पे मैंने अपनी कप्तानी तो विंदु हसरंगा को दी है, वाइस कैप्टनसी मैंने यहाँ पे डेविड वीज को किया है। आपके पास जो अदर ऑप्शन है कुशल मेंडिस का ऑप्शन है जो कि बेहतरीन फॉर्म में थे यहाँ पे एशिया कप में। उसके अलावा निशंका का भी एक आपके पास ऑप्शन है, तो आप इन लोगों को कर सकते हैं। और अगर श्रीलंका की टीम पहले बॉलिंग करती है तो फिर दुष्मंता चमीरा भी एक अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं। तो ये पांच अच्छे ऑप्शन हैं, आप इनमें से किसी को भी कर सकते हैं। फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पे विंदु हसरंगा को और डेविड वीज को किया है, दोनों ऑलराउंडर परफॉर्म करके देंगे, तो मैंने फिलहाल इनको किया। अगर इस टीम में कुछ भी चेंज करूँगा तो आपको अपने टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल का। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ दोस्तों एक एक लाइक ज़रूर कर देना।